तो लेजी फ्रेंड्स जबर्दस किसम का यमी त्री मिल्क केक रेडी है तो जी ये देखें कि हमारा जबर्दस सा म्यूनीज त्यार है असलाम अलेकुम अलेकुम मैं लवली फैमिली उमीद है आप सब लोग खेर और आफियत के साथ होंगे अल्हम्दलिल्ला हम भी खेर और आफियत के साथ हैं तो जी ये कौन आए पिज़े तो जी मेरी प्यारी सी बेटी हिबा नूर है और इसकी सुबा बर्डे है और इसके लिए ये बहुत जादा जो एकसाइटिड है और आज हम इसके लिए ही एक स्पेशल साथी मिल केक बनाने लगे हैं और इसकी पसंद की एक बहुत जबरदसी जो है वो रेसिपी बनाने लगे है मायो की भी रेसिपी बनाएंगे और उसके साथ चिकन रोल्स भी बनाएंगे तो हमारे साथ रहिएगा विडियो में और एंड तक इसको जरूर देखिएगा हबाँ अपना गिफ्ट तो दिखाओ मैंने खोला मैंने खोला क्या है प्रफ अब अब ये लाप्टॉप नुह Frühल This ये लाप्टॉप — लाप्टॉप नुहीं ये तब्लेट है टब्लेट है ऑप्टिवा लाप्ट प्जरूंके शब्लेड समवाध और य। इसको ब्रेक नहीं केनाqua है खरो चलो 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 मैं। रखियान हो! इसको अंदर ही ओग एक तो Bu Farmad Be महामद दौौ इसको में स्पोर्ट कर रहा है उपर से चीजान निकालने में. तो जी अब हम मे Minneapolis स्यार करने लगे हैं तो इसके लिए यहाँ पर मैंने एक जग ले लिए और जो जग है उसको बिलकुल आपका लिए और पानी नहीं होना चाहिए अच्छे सिसको अ जो आपका ब्लाइब हो श्रुड कर लेडिये और विलकुल आपनी नहीं होना चाहिए अगर आपको लसन का स्ट्रॉंग फ्लिवर पसंद है तो आप 2-3 भी इसके अदर एक टेबल स्पून इसके अंदर हम सिर्का डाल देंगे अब हमने इसके अंदर का स्ट्रॉंडर कर दीए और अब हमने इसको ब्लेंड करना है एक कब कुकिंग ओयल या आपने किसी अच्छी कंपनी का लेने और इसको हम इसके अंदर एड करें के और इसको बिल्कुल कत्रा करके हमने इसके अंदर डालना है एक दम से हमने सारा नहीं करते ने और अब में पहले ग्राइंडर को चलाने लगी हूँ हम इसके अंदर ओएड कर दी है और अब मैं आपको खोल कर इसको दिखाती हूँ तो यह देखें म माशाआलला जबनस था जो हमारा अम्योनी इर आड़ि है और अब मैं आपको इसकी जरा ठीकनेस चेक आती हूं यह चेक करें ज़रा एक में रूख ना आप ठीक है और अब इसको हम इसके अंदर एड़ कर देंगे अलग से एक बाउल में और यह बहुत जबदस मियोनीज बनकर त्यार हुए और इसको ग्राइडर के अंदर ऑईल डालने के जो मुझे टाइम लगा है वो के लिए भी इसको बन नहीं करना है मुझे सलसल इसको चलने देना है तो जी यह देखें हैं हमारा जबदस सा मियोनीज त्यार है और इसके आप कंसिस्टेंसी चेक करें इंशाला आप दे इन सारे स्टेप्स को फॉलो करना है तो आप इसी तीके से बेतरीन मियोनीज बनकर क्यार हो जाएगा और इसमें लसन ऑप्शनल है आप डालेंगे तो बहुत मज़ेका फ्लेवर आता है और अगर आप इसको स्किप करना चाहिए स्किप भी कर सकते हैं बहुत सारे दोस्तों ने ये कहा है कि जी हमें आप वेकिंग ओवन को प्री हीट करने का तरीका कार बताएं तो बिलकुल इजी है बहुत सिंपल सा है तो सबसे पहले आपने इसको ये इसका सबसे पहले नॉब है जिसके उपर निचे बरनर में आज जलना शुरू हो चुकी है तो इसको मैंने यहाँ पर 180 के उपर यह जो dot है इसको मैंने 180 के उपर रखा है ठीक है और यहाँ से मैंने इसका जो minute time है वो मैंने इसका सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ यह time है इसको मैंने सिर्फ और सिर्फ 10 minute के लिए pre-hit पर लगा दी है 10 minutes आप अपनी watch के उपर भी इसको लग के लिए special और इसके अंदर आज हम अपनी मुपतें भी डालेंगे प्यार भी डालेंगे और खुलूस भी डालेंगे तो जी वेगम साब इसको start करें तो जी थ्री मिल्केक बनाने के लिए यहां पर मैंने एक ब्लेंडर चग ले लिए और इसके अंदर मैंने यहां पर तीन अंडे एड़ करने लगी हूँ यह जो एक्स है यह दूम तंप्रेचर पर हैं ताथ ही इसके अंदर मैं हाप कप चीनी एड़ कर रहे हूँ वन की स्पून इसके अंदर हम नमक एड़ करेंगे और अब हम इसको ब्लेंड करना है तो जी दो मिनट होगे इसको ब्लेंड करते हुए और यह देखें इसका इस तरह से यह टेक्स्ट्र हो चुक है अब हम इसको एक अलग से बॉल में शिफ्ट कर देंगे और अब इसके अंदर हम एक की स्पून वनियला एसेंस एड़ कर देंगे और इसको हमने मिक्स कर लेना है और अब इसके अंदर हम एक कप मैदा एड़ करेंगे और मैदे को हमने चान लेना है साथ इसके अंदर हम एक की स्पून विकिंग पॉर्डर एड़ कर देंगे और अ करना हम जय को अच्छे से चान लेना और अब अब हम जय को अच्छे से मिक्स करना है बुल्कुल हलते हाथों से पोल्ट करना है, तकि किसी किसम के कोई ख complion की की़, ना हूँ तो जी यहाँ पर हमारा जैटर अच्छे से मिक्स हो चुछ है इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस्टीके से होगी अब हमने इसको रख देना है एक साइट पर और यहाँ पर मैंने एक फीशे का बॉल में लिए जो हीट जूट है हमें इसको ओइल से अच्छे से बीश कर लेना है और अब यहाँ पर मैंने एक बेकिन पेपर ले लिए हो पिछहा देंगे और अच्छे से हमने ओईल इसके पर सारा स्प्रेड कर लिया है अब हम इसके पर अपना बैटर डाल देंगे इसके अंदर तो यहां पर मैं इसको 30-35 मिनट के लिए रखी ओवन में बेक होने के लिए ओवन को मैंने पहले ही प्रिहिट कर दिया था तो फ्रेंड्स अब हम त्यार करने लगे हैं केक के लिए केरिमल सॉस उसके लिए हमने एक ऐप्राइब लियें और बाकि हराा आपक पर शॉसुट केरिमल सॉस पनाने लगे इसकी यहां पर मैंने आपकब चीनी ले लेका है その के कियो कई सलल सल चमचा चलाते रहे रह ने कुछिह देर बार यह दीर कर निऑ आपने प्लेम लो रखनी है और इसको मिक्स करना है तो यहां पर देखें यह काफी हद तक डिजॉल होती ही नजर आ रही है अभी कुछ इसके अंदर हैं चीनी के पीसिस तो इनको भी हमने डिजॉल्व कर लेना है और आपको यहां पर कलर भी खुबसूरत सा केरमल वाला मनकवा नजर आ रहा है बस जैसे ही जो इसके अंदर कुछ नजर आ रही है ना शूगर फुल डिजॉल्व होती है तो यह देखें माशाला बहुत जबदस सा यह हमारा केरमल यह कलर आपको नजर आ रहा होगा और साघ यहां पर मैं बनकवक तक टिंग दी हूं यहां आपको तक प्रेश प्रेम डिया एड़ कर देंगे एसके अंदर और इसको अच्रे सने मिक्स करता हैं और इस ताम पर मैने फ्लेम उफ कर दया है तक यह अच्छे से मिक्स हो जाए तो जी यहां पर देखें क्रीम भी अच्छे से मिक्स कर लिए है और जिस टम मैंने बटर और क्रीम एड़ ती उस टाइम पर आपने फ्रेम को आफ कर देना है और अच्छे से मिक्सिंग करनी है अगर यह आपको ठिक लगे तो आप इसके अंदर मुझीद क्रीम भी और अड़ सकते हैं तो जी यह देखें हमारा जबर्दस साथ परफेक्ट साथ कैनिमल बिल्कुर रड़ी है और अब हम इसको रख देंगे एक साइट पर ठंडा होने के लिए केक को अब हम ठंडा होने के लिए रखेंगे तो लेंजी फ्रेंड्स अब हम बनाने लगे हैं बहुत ही इसकी फिलिंग चार करेंगे यहां पर मैंने एक टिबल स्पून कुकिंग ओल ले लिया है साथ इसके अंडर हम एक टी स्पून लेसन अजर का पेस्ट कर देंगे एक सबस मिर्च लिए उसको बारी काट लिया है यह एक कर देंगे और इसको में हलका साथ प्राइ करने है इसके फ्राइ करने है ताकि चिकन है हमारा चिकन का इसके फ्राइ हो जाए और चिकन को फ्राइ हो जाए तो यहां पर एक से दो मिनट हुए चिकन को फ्राइ होते हुए और यहां पर देखें चिकन का प्राइच हो गया अब इसके अंदर कुछ स्पाइस एड करेंगे तो य थो ब्रेट कर रही हूं, एक दो चुटी के बराबर इसे बहुत उभ्सूरत करें ना ने आपको रहेड़ी तुझी क्रेप्स करने के लिए यहां पर हमने एक कप मैदा ले लिए यह उसको बैने अच्छे से चान लिये साथ इसके अंदर मैं हाप कप दूध एड़ कर रही हूँ हाप कप इसके अंदर हम पानी एड़ करेंगे 2 TAV SPUUNE के अंदर नहीं अच्छ करेंगे 2 TAV SPUUNE COOKING OIL एट करेंगे और एक एग एट करेंगे इसके अंदर और अच्छे से हमने इस MIXشر को मिक्स करना है बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई किसी किसम के LAM SPYRA ना रहें और एक टी स्पून इसके अंदर नमक भी एड़ किया है, सोरी नमक वाला जो क्लिप था उस टाइम केमरा ओफ हो गया था तो जी यहां पर देखें हमने इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लिये और अब हमने इसको अलग से बॉल में छान लेना है ताकि इसमें किसी किसम को कोई लंप स्पेरा ना रहे तो जी यहां पर देखें कि इस टीके की मेडियम संस्टेंसी वाला हमारा यह बैकर है यह रेड़ी हो गया और यह बहुत ही जबर्दस बंकर रेड़ी होंगे तो अब हम चलते हैं अपने चिकन की तरफ तो निचे साथ मिनट हो गए और हमारे चिकन के अंदर थोड़ा सा पानी मुझूद है इसको हमने ब्राइ करना है अब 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 इसके अंदर हम जो तर्फीन केबल सुन यहां पर मैंने शिमला मुचे रीटी जिनको बिल्कुल चॉप कर लिए यह एड कर देंगे एट मैंने मेडियम साइज की गाजटी तो इसको भी चॉप कर लिए यह एड कर देंगे इसको अबकर एक मिदला तक इसको अच्छ से प्राई करना तो जिए पैटर हमारा रेडि हो गया और अब हमने के क्रेप्स रेडि करने अ तो यहां पर मैंने नोन स्टिक का एक फ्राइंग पैन ले लिए और अब हमने यहां पर एक 1 3rd cup का यहां पर मेरे पास मेरिंग कप का मैंने यही इस ती का कप ले लिए 1 3rd cup और यह मैं इसके अंदर एड करूंगी और इसको हमने अच्छे से फिला लेना है तो यहां पर मैंने फ्लेम ओन कर लिए और अब हमने इसको कुक करना है फ्लेम यहां पर मेरी मीडियम है यहां पर देखें आपको इसका कलर चेंज होता हुआ नजर आ रहा है और जैसे यह एक साइट से कुक कोगा तो यह अपनी साइट को छोड़ना शुरू कर देगा तो यहां पर देखें इसने अपनी साइट से छोड़ दी है और इसको मैं मीडियम हीट पर कुक कर रही हूँ और तक्रीबान इसको कुक करते हुए देट से दो मिनट हुए है और अब हमने इसकी साइट को इसके से पहले तो साइट से हटा लेना है और फिर हमने इसको पलट तो यह देखें बहुत ही जबर्दस सी हमारी यह क्रेप बनके रैडी है और इसको हमने निकाले ने और अलग प्लेट में हम इसको रखते जाएंगे यहां पर मेरी बेटी जो है वो अभी शॉपिंग करके आई है इसकी कजन्स ने इसको मुख्तलिफ चीजें दी है जिसमें यह क्या चीज़े वा अच्छा यह तने प्यारी प्यारी चीजें जो हैं अच्छा गड़्ड यह सारी चीजें जो है आप ना अब कुछ देखें तो तो जी यह सारा समान जो है वो हिबा को इसके चोटे-चोटे भाइयों ने दिया गिफ्ट थैंक्यू नी कहना हिवा आपने थैंक्यू एव्यान तो जी एक शीट मेरी त्यार हो गई है फ्राइंग पैन को मैं फिर से उठा के शल्फ पे ले आई हूं और इसको मैंने ऐंक्वाइज सबूर के अचे से थे थैंक्यू आपने टार फैला का जानी हो एक स्प्रेट हो जाता है का जाते जह सर्च कर एक बारे पता अस्यक्तिट को प्धर अच्छ प्रेट नहीं लाएग प्र जाते हैं तो इसको मैं बापस को ष theCUBE रखेंगा है एक आप है मैं और बहुत मोटा जो है ना ये बनेगा ये शीट जो है और अब हमने इसको मीडियम फ्लेम पर कुक करना है एक से डेट मिनट के अंदर ही ये देखें फोरन से इसका ये पकना स्टार्ट हो जाता है आपको उसका कलर भी नजर आ रहा होगा चेंज होता हुआ और आप इनको ऐसे क् साथ को चेंज कर देना है और डूसरी साथ से भी हमने इसको तकीमन एक से देर मिन तक कुप करना है मीडियम फ्लेम पर तो ये देखें अब हमने इसको एक मिनट के बाद फिर से में आपको चेंज करके दिखाती हूँ और ये हमारी शीट पे तीन सी रैडी हो गई है और इस ये शीट को आमने दूसरे के उपर रखते जाना है ये आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगी तो चीए देखें हमारी जबर्दस से चिकन क्रेप्स चिकन रैप्स रैडी हैं और यहां पर मैंने इस पैटर से छे रैडी की है और यहां पर ये देखें इनको में दूसर हो चुकी है और जब ये अच्छे से ठंडी हो जाएगी तो पर इसके अंदर मैं हाफ कब मोजरेला चीज एड कर रही हूँ अब मोजरेला चैडर जो भी अविलेबल हो एड कर सकते हैं और अगर आप इसको स्किप करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं तो ये इसको एड़ ड्रहरें तो टेबल स्पोन के क्रीम में इसके अंदर फिलिंग रहे हूं और यहां पर मैंने प्लॉन एंड त्यार कर लुँन है इसको हमने ऐसे कर दिन है और फिरसे हमने इसको अच्छे से सील करने के लिए इसके फिरसे कॉर्नर पे लगा देने हैं सेंटर में भी लगाएंगे और अच्छे से मैं इसको यहां पे भी लगा रही हूँ ताकि यह अच्छे से सील हो जाए उट पाॉकेट्स रेटी हो गया है तो इससरा के हमने पार्सर्स रेटी कर लेंए है क सारी कि सारी अपने ग्रेपस बना कर रेडी कर लेंए आप इनको इस वक्त फ्रीज भी कर सकते हैं, आप इनको वन मन्क के लिए बहुत इसी घी एक रखने में रखें लेकित कर सकते हैं, लेकिन अब ही मैं आपको फीजारे दिखाती हूँ तो यहां पर मैंने एक frying pan में oil add करने लगी हूँ, हमने इनको shallow fry करने है तो इसलिए बहुत ज़्यादा oil नहीं लगेगा, थोड़ा से oil हमने डालने है तो जी हमने medium heat पर इनको fry करने है, oil को हमने हलका सा गरम कर लिये, बहुत ज़्यादा तेज गरम oil में इनको नहीं डालना तक्रिबन तीन से चार मिनट में यह वे तीन से हमारे फ्राइ हो जएंगे, तो जी दूसी साइड से भी इसको पकते हुए जेर्ट से दो मिनट हो गए है, और यह देखें कितना अबसूरत इसका golden crispy सा color आ चुक है और बहुत crispy यह हो गया, अब मैंने पर से इसकी side को change करने है और तक्रिबन एक मिनट के लिए मैं दूसी साइड से भी इसको fry करूँए ताकि अच्छा सा golden crispy color दोनों साइड से आ जए, तो जी दोनों साइड से बेत्रीन से यह हमारे ready हो गए हैं, और तीन से चार मिनट लगे हैं इनको fry होने में और बेत्रीन सा इनका color आ चुक है, आपको presentation करते भी दिखाते हैं, यह हमारी जबदस से chicken crepes ready है, और यह देखें जरा, बहुत यमी यह बनकर त्यार हुए हैं, एक बार आपने इनको ज़रूर ट्राय करना है, बहुत यमी नहीं है, बहुत जबदस, वेल दन एरा, और मैं आपको कहूंगा इसको ज़रूर ट्राय करें, बहुत ही जबरदस, बहुत आउटक्लास का टीस्ट है, आप भूल जाएंगे, कि आप बजारी कोई चीज खा रहे हैं, आपको पता लगेगा कि चीज है कोई, तो जी केक भी हमारा ठंडा हो चुके है, और अब हम इसक इसके अंदर थोड़धोरे से डिस्टन्स पे होल्स कर दोँगी, तो यहाँ पर मैंने थोड़धोर से पास ले पे, यहो जार लिये हैं, तो ज़िए हम केक कि यार करेंगे तो यहाँ पर मैंने एक कफ दूज खे लिए है, और इसको बावल देंगे, ऐक बाउल में साथ है, इसके अंदर मैं तीन टेबस्पून कंडेन्स्ट मिल्क जाल कर्दें गिरी आध्र अंदाजिसी में में डाल वें तार्डुन को इसको अद्डेने छाफ कि जाल के लिए को मिक्स कर लेंगा है और अब हमने इसको अच्छे से विप कर लेना है तो यह देखें यहां पर 3-4 मिनिट हमने इसको मुसलसल बीट किये ताकि इसके स्टिफ पीक्स बन जाएं और यह देखें हमारी बहुत जबर्दस्ती क्रीम विप लो गई है अब हमने इसको रख देना है साइड पर और अब यहां पर जो मैंने इसके लिए मिल्क रेडी किया हो था व हम इसके पड़ कर देंके यह सारे का सारा हमने इसके अंदर पॉर कर देना है ताकि जो हमारा केकर अच्छे से इसको अब्सॉब कर ले तो जी यह देखें दूद इसके अंदर अच्छे से अब्जॉब हो गया है और अब मैं इसके उपर विप क्रीम की लियर लगाऊंगी अच्छे से और इसको हमने स्प्रेड कर देना है तो जी इसको हमने सारा अच्छे से इक्वल कर देना है तो यहां पर जो मैंने केरेमल रैडी किया था इसको भी मैं अब गरम कर रही हूँ क्योंकि यह पढ़े पढ़े बहुत जादा थीक हो गया था इसलिए बस इसको हलका सा गरम करना है ताकि यह थोड़ा सा नॉर्मल हो जाए तो चलिए एक निट के लिए मैंने से गरम किया है कर रही हूँ और यह देखे हमारा फिर से यह यह त्रीम कंसिस्टेंसी में आ गया है विप्ट क्रीम की भी लेयर मैंने सेट कर दिया है और अब मैंने इसके अपर यह पूर करने लगी हूँ फिर थीघए अपने पिर इसके लिए, तक हमें नीचे वाणि हमारी गरम कошब टारा यहुआ को दारिक встречा हम मैंने मिक्सटेंसीर dynamics को मैई कियो मैंने बड़र हमने पूर्फेस पूरा से कुर्छ निचे, इसि यह वाणी जो कृम है इस बड़े नरी के बढ़ए वह कर दो खे स्टीके trains पाइIGHम डाल लAmerica Surah इसके अपर कुछ डिजाइनिंग को रिणी है तो मैंने स्टीके से लम्बाई में स्कीपर linz वरा बना रही हूं आप दुध्लिख की और सकते हैं तो यह ने टुद्बिक ले लिए एक चत्बिक ले ली है और इसको मैं यहां से क्लीन कर लूँगी फिर दुबारा यहीं से ही कॉर्नर पर आखिया हमने लाजमी इसके टिप को इससे क्लीन करना है इससे बहुत प्यारी डिजाइनिंग होती है बेगम आप वाकी आर्टिस्टों यार तो लेजी फ्रेंड्स जबरदस किसम का यमी ट्री मिल्क केक रेड़ी है तो आपको करना ये है इसको उठाना है और फ्रीजर में रखना है और उसके बाद आपने कुछ लेर के बाद जब ये चिल हो जाए इसको खाना है आप भूल जाएंगे केरीमल क्रंच आइस्टीम भूल जाएंगे इतना जबरदस केक बनाए तो जरूर ट्राइ कीजेगा बहुत मज़ा आएगा यहाँ पे हिबा को हमने विश्च करने लगे है हिबा नूर जल्दी से बाहर आजो जल्दी से आज़े चलो जल्दी से आओ जल्दी से आओ अपना हाल देखो क्या बनाया हुए आपने तो जी ये देखें जबर्दस्ट जनाब हमारी जबर्दस्ट किसम की रेसिपीज रेडी हैं और आप इसको जरूर ट्राइ कीजेगा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजेगा अपने फैमिली और फ्रेंट्स के साथ शेयर कीजेगा अगर आप न्यू हैं तो इसको जरूर सबस्क्राइब कीजेगा अपना ख्यार रखें मिलते हैं अगले विलॉग में अगली वीडियो में अगली रेसिपीज के साथ अपना ख्यार रखें खुदा आफ़ज